हुलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई य्ट्वी चैनल मस्क्तिकस 요 अविगर की आज रएक्जिर में फ्रेंट्स हम लोग करांगे अदम्स मौटन मेथट का एक अजांपल प्रिवियस लेक्शिर में हम लोगों ने अथम्स मौटन मेथट का डेरिवेशन, कम्प्लीट फॉर्मुलाजेशन कर लिया था, ठीक है, फॉर्मुले हम लोगोंने ड्राइफ कर लिये थे, प्रिवेस लेक्चर में, डेस्केप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं, आज हम लोग उस पे बेस एक्जाम्पल करने वाले हैं, ठीक है, इंपोर्डेंट टॉपिक है, देखो, ये मेथड से बहुत ज़्यादा कोशन पूछे जाते हैं, रादिस्थान यूनिवेस्टी हो, या फिर RRBMU, राज, रिशी, भरत्री, मतस्या यूनिवेस्टी हो, वहाँ पर कोशन पूछ लिजाते हैं, प्रिवेस लक् जो हम लोग पढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्कॉरिंग पेपर है, ठीक है, अग्जाम में आप लोग आराम से नंबर गेन कर सकते हैं इस पेपर में, बस बात है तो कैलकुलेशन की और फॉर्मुले की, कैलकुलेशन स्पीड अच्छा होना चाहिए, आपका और फॉर् ठीक है, हंड्रेड में से आप लोग 90 मार्क्स आराम से अटेंट कर सकते हैं, यदि मेरे सारे ले रहे हैं तो, ठीक है, यदि आपनों कुछ स्किप करके ले रहे हैं, तो मैं कुछ नहीं कह सकती ठीक है और ब्रही बात की 100 में से 90 क्यों भी यह 90 out of 100 ही क्यों 100 by 100 क्यों नहीं वो इसलिए तुकि कई बार हम लोगों ने notice क्या है exam में ऐसे question भी आ जाते हैं जो हम लोग नहीं करते हैं ठीक है मतलब आतेसले बस से हैं लेकिन कुछ बाहर से आ जाते हैं वो question जैसे कुछ अलग इसमें method लगेगा ठीक है कुछ इस तरह की question आ जाते हैं जो हमें नहीं पता होता है कि starting कैसे करें clear हो सकता है जैसे question आ जाएं जैसे मैंने सिर्फ ये वाला question कराया ठीक है इसमें तो देखो हमें सभी values दी हैं अई मैं समझाओंगे मैं क्या बोल रही हूं बस ये सुन लेना यदि question में मुझे ऐसा दे दे exam में ये नीचे की 3 values नहीं दी हैं ये वाली सिर्फ ये वाला value दिया है ठीक है तो मैं कह रही हूं अगर ये question exam में आ जाता है तो आप लोग क्या कर पाएंगे यदि आप लोग घर से prepared नहीं करके गए हैं कि 3 values अगर ना दे हमें तो कैसे निकालनी exam में तो आप लोग नहीं कर सकते ठीक है तो कुछ इसी type के questions आते हैं वो 10 marks में clear क्योंकि आप लोगों को वही नहीं है formula वही लगेगा जो आज हम लगाएंगे बट उससे पहले का step की 3 values find out करने का वह आप लोगों ने पता होना चाहिए तो don't take tension हम जितने भी possibilities हैं सबोगों cover करते हो चलेंगे मैं आप लोगों को example कराऊंगी ठीक है 3 values find out करने की भी हम लोगों ने मिलने method में भी कि चैसा आजाता है हम लोगों नहीं पड़ा इसलिए मैंने बोला है 90 चलो बहुत देरों की start करते हैं question क्या है use Adam's mountain method to compute y 0.4 correct to the 6 decimal where y satisfies this differential equation आप लोगों ने differential equation दे दी वही है कहरा इसको numerically solve करो Adam's mountain method से निकालना क्या है y 0.4 की value differential equation solve करना तो हम लोग BSC में सीख कर आए हैं लेकिन यहां क्या फिर नया सीख रहे हैं वहां हमने differential equation की book पढ़ी थी BSC में यहां हम numerical analysis में पढ़ रहे हैं differential equation को कैसे solve करते हैं समझ आया तो जो आपके पास यहां से values आती है न वाई की numerically solve करने पर वो कते ही एक्जेक्ट नहीं होती है एक्जेक्ट नहीं होती है मतलग जो differential equation book पढ़ी थी उससे निकालो BSC वाले से y का यहां से value जो भी आएगा y में कुछ ने कुछ equation आएगी ठीक है solution इस equation का तो जो भी यहां से solution आएगा उसमें रखेंगा t की value क्या 0.4 और फिर देखना यहां से क्या solution आता है और numerically जो अभी हम solve करना सीख रहे हैं वो solution देखना इन दोनों में difference आता है difference क्यों आता है क्योंकि एक exact solution है यह हमारा numerically है इसमें दोनों में difference इसलिए आता है क्योंकि जब आप लोगों ने अगर प्रिवेस लेक्चर लिया है तो पता होगा जो हमने formula निकाले हैं जिनसे हम लोग y की value निकालेंगे उसमें हम कुछ last की terms को छोड़ देते हैं skip कर देते हैं तब term तुम पूरी layer ने देख तो answer कह से पूरा आएगा इसलिए इन दोनों में difference आता है चलिए जल्दी से start करते हैं 6 decimal तक कह रहा है correct होनी चाहिए value यानि की प्रेडेक्टर formula की value और character formula की value decimal के बाद 6 digit 6 decimal मतलब 6 digit 1,2,3,4,5,6 ठीक है 6 digit तक सेम आनी चाहिए यही मतलब है इसका differential equation देती values आप लोगों ने यहाँ पर इस तरह से दिये देखो अब मैं यहाँ चीज क्लियर कर दूँ मिलने method में हमारे इस तरह से minus में ने ली थी यहाँ minus में है तो कुछ समझ नहीं आ रहा है कोई दिकत नहीं है कोई दिकत नहीं है समझने की कोशिश करो यहाँ पर आप लोगों को टी note कितना दिया है देखो आप देखने की कोशिश करो 0.01 0.02 0.03 0.04 यह sorry 0.04 है न दद्यसे लेख दिया 0.4 इसको कर लेजिए 0.04 है यह ठीक है 0.04 तो आप लोग देख सकते हैं T-note क्या हो गया 0 उसके बाद कहां आए T1 पे वो किता हुआ 0.01 यह self understanding यह T2 कितना है 0.02 T3 कितना है 0.03 clear T4 कितना है यह कैसे कह दिया पहले पर यह H निकालो जब आप T4 निकाल सकते हो H क्या होता है T1 में से T-note को माइनस कर दो step size है एक step में से दूसरा step माइनस कर दो यह T2 में से T1 कर दो अब यह मत कहना T2 में से T-note क्यों निकाल सकते वह यह दो step आगए हमें step size निकालना है previous step लो और उसके just बाद वाला step लो उसमें से इसे माइनस कर दो तो यह यह आ जाएगा 0.01 ही H आ गया तो T4 बिल्कुल निकाल सकते है T3 में H को add करके 0.03 में 0.01 एड करा तो 0.04 बिल्कुल यह हमारा T4 है अगर यह 0.05 होता तो हम क्या कहते हो से T5 clear? चलिए T4 आ गया अगर देखो यहां पर कुछ भी नहीं है 0.03 वाले को 0.03 पर य की value उसे y not का है मैं नहीं कह रहे है मैं नहीं कह रहे है मुझे माइनस वाला अच्छा नहीं लग रहा कई books में ऐसा लिखा देखेंगे आप इसलिए मैं बता रही है देखो T not हमने क्या माना है यह वाला तो T not पर y की value मैं y not से कहती हूं तो यह है 1 ध्यान से देखना मैंने इसका नाम रग गया है y not ठीक है ध्यान से देखलो इसका नाम मैंने y not रग गया है T1 पर y की value को y1 कहती हूं 0.01 गेडा यह है 0.99 T2 पर y की value मैं कहती हूं y2 यह कितना है 0.9801 ध्यान से देखिए नाम करन चेंज हो रहा है यहाँ पर y3 T3 पर y की value को मैं कह रही हूं y3 क्या मुझे बता सकते हो T3 कहा है और इस पर y की value क्या है 0.9703 clear मुझे निकालना क्या है T4 पर y की value जिसे की मैं y4 कह रही हूं मुझे क्या यही नहीं निकालना है क्या मुझे यही नहीं निकालना है तो बस इस पर लगा लीजिए अब caution mark अब तो कोई दिक्केत नहीं है यह minus minus को सब चक्कर खतम यही चक्कर आप लोगों ने खतम करना सीखना है अब exam में confused नहीं होना है clear समझ आया y phone निकालना कुछ नहीं करना बहुत ही easy example है dy upon dt हमें equation क्या दिया है differential minus y जिसे की हम कहते है function of t, y तो f हमें क्या दिया है minus y बस इसका पूरे भईया use होने वाला है एक तो इसका और इन दोनों को लिख लो एक साथ कि y dash बढ़ावर minus हो है आप सीख ले न भईया कैसे use होगा देखो students मैं आप लोगों एक चीज clear कर दू मैं इसे जितना हो जगता है न मैं आप लोगों को चाहती हूँ उतना ही समझाने की कोशिश करती हूँ कि आप लोगो समझ आया चीजे ठीक है बहुत सारे lectures होते है YouTube पे भी है college में भी होते है लेकिन फिर भी कहीं न कहीं मैंने notice किया है कुछ में कुछ चीज़े छूच जाती है हम लोग भी पढ़के आए हमार को भी सारी चीज नहीं मिल पाती थी ठीक है इसलिए मैं आपको चाती हूँ प्रॉपर समझाओं इससे लेंदी हो जाता है lecture तो लेकिन clear तो होता है न चीजे तो यदि आप लोग चाते हैं कि चीजे इतनी clear भी ना हो जितनी मैं कर रही हूं ठीक है कि मेरा मकसद है आप लोगों को चीजे clear कराना चीजे समझ आए ठीक है जो मैथ फोबिया है मतलब मैथ से आपको डर लगता है उसे खतम करना काम है तो आप लोग प्लीज ही को बताईए का मतलब किस तरह का आप लोग चाहते हैं लेक्टर तो देखिए अधर स्माउल टें म मैं आप लोगों को कल बता दी थी लिंक description box में महां साप लोग देख सकते हैं तो यह y j plus 1 is equal to होता है y j plus h by 24 एक बर read कर देती हूं यह दि किसी को समझ नहीं आ रहा तो 55 y j dash minus 59 y j minus 1 dash plus 37 y j minus 2 dash minus 9 y j minus 3 dash करक्टर फर्मुला कुछ इस तरह से है yj plus h by 24 9 yj plus 1 dash plus 19 yj dash minus 5 yj minus 1 dash plus yj minus 2 dash clear? चलो तो यह तो हमारा जर्णर फर्मुला है जे की फर्म में हमें कोशन में ऐसा कुछ नहीं दिया है या कि yj plus 1 निकालो हमें सीधा सा कोशन में यू कह दी कि y 0.04 निकालो फिर मैंने इसे कहा y4 तो यहां पर जो आ रहा है अगर मैं वो यहां से निकालना चाहूं तो मैं j की जगे क्या लिख दू? मैं सोच पा रही हूं कि j की जगे अगर 3 लिख दिया तो अपना काम बन जाएगा 3 और 4 y4 y4 मतलब कोशन मार्क जो हमें चाहिए रग दू फॉर्मूला क्या बन जाएगा? ठीक है? समझ रहे हैं न? j की जगे सिफ 3 लिख रही हूं तो फॉर्मूला देखो लिख देती हूं चलो साथ साथ ही लिख लेते हैं j की जगे मैं लिख रहे हूं 3 ठीक है? आप अपने नॉट्बुक में देखें मैं अपने नॉट्बुक में देखती हूं तो y j की जगे रख रहे हूं 3 तो y 4 is equals 2 यह आएगा अपना प्रिडेक्टर फॉर्मूला y 4 is equals 2 क्या जाएगा? y 3 प्लस h y 24 ब्रेकिट में 55 वो था y j डेश j की जगे मैं रख रहे हूं 3 क्लियर समझ आ रहा है ना? चलो लिख देती हूं चलिए ठीक है? अब हमें क्या निकालना है? मैं यहाँ पर कुछ देख पा रही हूं फॉर्मूले में y 4 निकालने के लिए y 3 चाहिए क्या मेरे पास है? बिल्कूल है जी कोशन में दे दिया था y 3 का value चलो भीया लेकिन यार ये तो दे नहीं भूल गया कोशन कोशन में ये चीज तो दे नहीं भूल गया अरे कुछ हम भी तो निकालेंगे चलो ये निकालना सीख लेते हैं जैसा कि मिलने मेथट में सीखा था तो ये हम लोग कैसे निकालते हैं? मैंने भी आपसे एक चीज कहाता है डब्बे में बंद करा था कि इसे याद रखना डब्बे में बंद करा था y' is equal to minus y को खीक है? डब्बा खुलने का समय आच चुका है फ्रेंड्स y' is equal to क्या दिया है? minus y मुझे y' नहीं चाहिए अभी y' 3' चाहिए तो क्या दिक्कत है? इसका मतलब क्या होता है? y function of t यही मतलब नहीं होता है क्या? y' 3' चाहिए मुझे y' 3' का मतलब है 3 अच्छा इसका मतलब है t3 dash कीजिए के dash चल रहा है y' t पता है y' t3 नहीं कर सकते t कीजिए यह t3 रखना है और कुछ भी नहीं तो मुझे ज़रा बताना क्या जाएगा minus y t कीजिए t आ जाता है t3 कीजिए बताओ minus क्या y t3 यानि की y3 हमें कोशन में नहीं दिया था बिल्कुल दिया था जी बिल्कुल दिया था इसी तरह से y2 डेश हम मुझे बतादो जल्दी से क्या आने वाला है यह रामायन लिखने से कोई फायदा नहीं है डारेक्ट बताओ मुझे इसका मतलब चलो एक बार और लिख लेते हैं रामायन कोई दिक्कत नहीं है थरी की जीगे बस बहिए टू लिख रहे हैं और कुछ कर रहा है तो बता दीजे क्या yt2 मतलब की y2 हमें कोशन में नहीं दिया था बिल्कुल दिया था अच्छा माइनस भी है क्या चलिए भीया y1 डेश तो अब आप लोग बताई सकते हैं मैं जानती हूँ मैंनस yt1 मैंने सीधा ये लिख दिया मैंने सीधा ये लिख दिया yt1 मतलब y1 क्या हमें कोशन में दिया था अवश्य दिया था अवश्य बद्स चलिए y0 डेश बताईए मुझे minus yt0 normal सी बात भी अब 1 की जागी अब 0 आगया क्या दिक्कत है clear minus yt0 minus y0 क्या y0 why not हमें कोशन में अवेलेबल नहीं था क्या कोशन में हमें अवेलेबल नहीं था श्रेंट मैं आप लोगों कोई चीज clear कर दू यह लोग यहां से नहीं देख रहे हैं हम इनका नामकरण कर चुके हैं न यहां से देख रहे है ठीक है why not कितँ अ डिया था 1 why not इसे मत कहिएगा अब हम नामकरण कर चुके है why not कितना आ जाएगा 1 कुछ और जरुरुइत है क्या नहीं कुछ और जरूरत नहीं है चलो यहां भी देख लेते हैं यह सब चीज आ गई तो y4 डेश नहीं है इसकी जरूरत है इसकी जरूरत तब पूरी होगी जब यह y4 निकाल दोगी यह वाला y4 डेश लिखते हैं यहां पर ठीक है यह जो y4 का value आगा आने वाला है उसको character formula में use करेंगे और इस y4 की improve value निकालेंगे character formula की help से चलो हुई यह सबसे पहले predictor formula यूज कर लेते हैं आप लोग देख सकते हैं अपनी notebook में लिख लीजिए ठीक है मैं नीचे लिखने वाली हो चलो so by predictor formula लिख लेते हैं पूरा आप लोग लिख लिजिएगा by predictor formula ठीक है चलिए कोई दिक्कत नहीं थोड़ा सा और landy हो जाएगा lecture चीजे clear होगी we have y4 is equals 2 मैं values पूट कर रहें students y3 का value हमें question में दिया गया था कितना 0.9703 plus h आप लोग प्लीज एगा लिख लिजिए चीजे clear होंगी ठीक है मैं यूज कर रहे हूँ देख लिजिए एग बार और चलो h का value हमने अभी अभी question में निकाला था 0.01 by 24 bracket by 3 dash ये रहा minus 0 point अच्छा minus 0.9703 clear minus क्या था 59 y2 dash y2 dash ये रहा sorry ये रहा ना minus 0.9801 plus 37 y1 dash ये रहा minus 0.99 minus 9 y not dash ये रहा y not dash कितना है minus 1 bracket बंद हो जाता है आपका काम खतम होता है आप चालू होता है काम calculator का सब कुछ type करें calculator में और मुझे बताएं ये product value क्या आने वाली है calculate हुई देखो आप लोग confuse मत हो ना जो नामकरन मैंने करा है वो आप लोग भी करना question में कोई दिक्केत नहीं आने मली ठीक है अगर नामकरन नहीं करते हो थोड़ा से यहाँ पर minus minus सा दिखता है तो उस्टे थोड़ा से देखने में कुछ बस अच्छा नहीं लगता है और तो कोई चीज नहीं है है ना confusion हो जाती है तो इसलिए बस नामकरन कर ले न चीज़े ज़्यादे क्लियर हो जाएंगी चलो calculate करने के बाद मैं बता देती हूँ क्या आ रहा है 0.960645 मैं आप लोगों को पहले भी बता रहा है MSC के एक्जाम में वही है कम से कम decimal के बाद साथ डिजिट तो लिखा करो 6 से साथ डिजिट लिखा करो चलो इस कोशन में कहती 6 decimal तक तो बहुत अच्छी बात है 6 decimal तक ही हमने लिखा 1, 2, 3, 4, 5, 6 लेकिन बाद चात नहीं देता है कोशन में BST में चल जाता था 3 से 4 वेली MSC में नहीं चलने वाला क्लियर हम तो BST में कहते थे कम से कम 6 साथ डिजिट निकालो और अब तो आप बिल्कुली MSC में आगे हैं आगे हैं ना तो फिर कम से कम 7 से 8 निकालो और भी चलिए 9 तक तो टोटल आती है डिजिट केल्कुलीटर में है न आप लोग जितनी हो से के निकालने कोशिश करो यदि एक्जाम में टाइम नहीं है 5 मिनिट बचिए कोशन पूरा बच रहा है तो कोई आवशकता नहीं है 8 डिजिट निकालने की 4 तक भी निकाल लोना कोई दिक्कत नहीं है अरे कोशन पूरा ही रहाज़े कर जब क्या कर लेंगे 6 साथ डिजिट की जब देखी जाती है की टाइम है हमारे पास चलिए बहुत बात हो गई नाव बाइ करेक्टर फॉर्मुला नाव बाइ यूजिंग करेक्टर फॉर्मुले का यूज करके करेक्टिड वैल्यू हम लोग निकाल रहे है करेक्ट वैल्यू निकाल रहे है वाई 4 की वाई 0.04 अच्छा ही इसको आप लोग कहीं पर पता है ऐसे भी लिखा देखेंगे तो अच्छा करेक्टर फॉर्मुले को फिर कैसा लिखा देख लोगे करेक्टर फॉर्मुले को ऐसा लिखा देख लेंगे या क्या दिखते है ठीक है वाई 4 C ऐसे भी लिखा देख लोगे कहीं चलो गई या फॉर्मुले का यूज करे अरे एक चीज़ तो भूली गए एक चीज़ तो भूली गए चलो अब निकाल देते हैं हमें आतो गई ऐसे आतो गई ना निकालनी मुझे बताऊ नहीं यहां से अगर यहीं से देखना चाहो तो y4- है ना y4- कैसे निकालते हैं कुछ भी नहीं y4- तो y' लिखो और अंदर t4 लिख दो ठीक है जी फिर minus y जो यहां पर है वही यहां पर लिख दो अच्छा जी फिर फिर भाईया जो yt2 की value होती है वो लिखी थी तो जो yt4 की value हो वो लिख दो yt4 अभी तो निकाला yt4 कितना आया जितना अभी आया लिख दो यही तो है तो कितना है with minus sign 0.960645 लो जी आगया y4- क्या दिक्कत हुई अब यूश कर ले character formula सब कुछ आ गया चलो अपनी अपनी notebook में लिखो फटाक से मैं करती हूँ तो यह आजाएगा y3 y3 की हमें values दी थी quotient में वो थी 0.9703 plus h 0.01 by 24 bracket 9 by 4 dash अभी अभी हम लोगन निकाला है minus 0.960645 चिक है plus में क्या था 19 y3 dash वो तो हमार पास पहले सी निकला हुआ है minus 5 y2 dash यह भी पहले सी निकला हुआ है प्रेडेक्टर formula में भी use आया था plus y1 dash जी बिल्कुल यह भी पहले सी निकला पड़ा है पड़ा है तो इसे यहां पर रख दो रख दिया रखने के बाद अपना काम खतम हो जाता है काम सुरू हो जाता है calculator का तो भाईया चलिए calculator ने हमें calculate करके बता दी है y0.04 की correct value जो कि हमें कोशन में पूछी गई थी यह आई है 0.960 645 क्या हम से यही पूछा रहता 6 decimal तक correct होनी चाहिए value क्या हमारी 6 decimal तक match नहीं कर रही है आप लोग सुनो मेरी बात एक बए दुबारे सुनो यहाँ पर 7-8 digit तक निकाल दो हमें match जहां तक करनी है वो करनी है कोशन के इसाब से ठीक है मैं इसे लिए बोल ली थी जब 6 digit की match कर रहा है तो 6 digit तक निकालो बहुत है लेकिन बैचांस कोशन में हमें यू कहता ही नहीं है कि 6 digit तक निकालनी है वो बस सीधा कोशन दे दता है 6 decimal place कुछ भी नहीं लिखता है तो 8 place तक निकालना और करक्ट कहां तक देखो गए कि थोड़ी वो दोना match करे वो देख लेना 5 तक 5 या 6 तक ठीक है ज़र्वत नहीं है चीज़े clear हो रही है तो कोशन में हमसे यही कहा गया था कि 6 decimal तक करेक्ट होनी चाहिए 6 decimal तक भी यह करेक्ट होनी चाहिए तो हम लोग देख पा रहे हैं जो हमने value predict की थी predictor formula से वही value character formula से आ रही है तो यह यहाँ पर हम लोग proof कर पाए हैं कि 6 decimal तक value बिलकुल correct है ठीक है यही हमारा answer आ जाता है language लिखना चाहिए तो लिख दीजिए since predict and character value same है 6 decimal तक इसलिए यही हमारी correct value है यही हमारे correct answer है समझ आया तो बहुत बहुत धन्यवाद instruments मिलते है next lecture में next lecture में मैं आप लोगों को सिखाऊंगी अगर यह हमें previous की values ना दे जो हमें आज तो दे दी थी ना question में आज तो दे दी थी वही है जरूरी नहीं है एक्जाम में भी दे दे हो सकता है हमें सिर्फ T note पर यह अटका दे T1, T2, T3 Y1, Y2, Y3 की value के है खुद ही निकाल लो Y4 भी तो निकाल नहीं है यह तो question में एक्जाम में दिया है इसके तो निकालना बहुत जरूरी है मैसी के एक्जाम क्लियर करने के लिए तो भई यह इसको निकालने के लिए कि इनकी तो जरूरत है वो नहीं दे रहे है वो हमें खुद में निकालनी है तो वो कैसे निकालेगी students वो हम लोग सीखेंगे next lecture में किन method से निकालनी चाहिए किस से easy पढ़ती है exam के point of view से किस से निकाल सकते हैं वो सब चीजे next lecture में सीखने वाले है तो मिलते हैं फिर next lecture में तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत happy दिवाली आराम से मोज करें पढ़ाई भी करते हैं वीशीच में ठीक है लेकिन तीन दिन के लिए ब्रेक चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं छोड़ दें लक्टर्स आप लोगों को continue मिलेंगे कोई दिक्कत नहीं दिवाली के बाद आप लोग देख लीजेगा तो आराम से मोज करें जितना हो सके पठाकों से क्रेकर से दूर रहें पता है आप लोगों को काफी intelligent है pollution हमारे हाँ ऐसे ही कितना है तो मिलते हैं फिर स्वेंस नेक्स लक्टर में तब तक के लिए बाई बाई टाटा खुदा आफिस